नमस्कार दोस्तों, कल एक्सपायरी है BANKEX का और मिड कैप निफ्टी का। तो यहाँ पे हम समझेंगे कि कल अगर हमें ट्रेड करना है तो कौन सा लेवल सही रहेगा एंट्री एंड एग्जिट के लिए। दो दिन से हमारा मार्केट में हमें नेगेटिव देखने को मिल रहा है, तो ये जो सेलिंग प्रेशर है क्या यहाँ पे कंटिन्यू हो सकता है कि नहीं, वो हमें यहाँ पे ट्रेड करना है। अगर इस लेवल पे देखते हैं BANKEX का, ये डेली चार्ट यहाँ पे मैंने रखा हुआ है, तो डेली चार्ट में हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है यहाँ पे वो आता है ये वाला, जो यहाँ पे ये कैंडल आप देख रहे हो वही है जो है इसका लो 59,925, हम क्लोज हुए 6167 के आसपास। इसमें शॉर्ट कवरिंग के लिए आज का यानी कि फ्राइडे का जो हाई है उसके ऊपर निकला तो एक शॉर्ट कवरिंग अच्छा दे सकता है, यानी सिक्स टू सेवन हंड्रेड पॉइंट आपको यहाँ पे मिल सकता है ऊपर की साइड। एग्रेसिव ट्रेडर के लिए इंपॉर्टेंट क्या रहेगा यहाँ पे 60,280 का लेवल, उधर वहाँ पे होल्ड कर जाता है तो एक पहले 200 पॉइंट का मिलेगा मूव, उसके ऊपर होल्ड कर जाता है तो जो हमारा ब्रेकआउट है उसके ऊपर ट्रेड मिल सकता है। नीचे की साइड कंसोलिडेशन हम कर रहे हैं, नेगेटिव आरएसआई डाइवर्जन हुआ है, हम यहाँ यहाँ पे अगर फिर से लो ब्रेक करते हैं तो एक नीचे की साइड ट्रेड मिल सकता है, तो 900 को ध्यान में रखना है। 59,900 ब्रेक ब्रेकआउट सॉरी ब्रेकडाउन दिया तो एक अच्छा सा ट्रेड नीचे की साइड मिलेगा, जहाँ पे पहले आएगा 660, 660 ने होल्ड नहीं किया तो फिर ये वापस अटेम्प्ट करेगा 59,300 के लिए। तो नीचे में भी हमको फाइव, सिक्स हंड्रेड से सेवन हंड्रेड पॉइंट है, ऊपर में भी सिक्स से सिक्स से सेवन हंड्रेड पॉइंट है, दोनों साइड सिमिलर हमको मिल रहा है सेवन हंड्रेड पॉइंट के आसपास का मूव, तो उस हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। Option चेन डेटा देखें तो BANKEX का ऑप्शन में आ, नीचे के साइड 59,500 एक सपोर्ट का काम करेगा, पर इन द मनी अगर देखते हो तो आपके पास यहाँ पे 60,500 एक राउंड फिगर है जहाँ पे एक अच्छा सा ओआई भी देखने को मिल रहा है। अभी ये जो होल्ड कर रहे हैं 68,000 है और यहाँ पे अगर हमने होल्ड कर गया 59,900 तो एक अटेम्प्ट होगा 60,500 का, जहाँ पे एक आपको अच्छा सा मुनाफा मिल सकता है। अभी जो प्रीमियम है 478 है पुट की साइड, तो कल अगर हम फर्दर गैप डाउन ओपन होते हैं तो ये आपको मिलेगा करीबन 600 के ऊपर, तो वहाँ पे ध्यान में रखना 59,900 ब्रेक नहीं करता है तो जो ऑप्शन सेलर होंगे उनके लिए ये बेस्ट स्ट्राइक रहेगा शॉर्ट करने के लिए रिस्क एंड रिवर्ड के हिसाब से। इन द मनी रहता है पर ये आपको अच्छा सा रिवर्ड भी देके जाता है। और साथ में अगर देखेंगे तो अदर साइड क्या है कि यहाँ पे आपको कॉल की साइड आपको इतना इन द मनी शॉर्ट देखने को नहीं मिल रहा है जितना आपको पुट की साइड मिल रहा है, यानी कि यहाँ पे कोई एक्सपेक्ट करके जा रहा है कि मार्केट अगर गैप डाउन भी खुला तो वहाँ से एक बाउंस मिल सकता है। काफ़ी लोग, सारे लोग अभी क्या है एक कैंडल शॉर्ट होने के बाद में पूरा यहाँ पे व्यू बना रहे हैं कि मार्केट यहाँ से गिर जाएगा। अभी भी देखेंगे तो डेटा में एफ आई आई क्या वहाँ पे वो लोग अभी शॉर्ट नहीं है, तो अगर वो शॉर्ट नहीं है तो मार्केट इतना गिरेगा नहीं और बजट भी है तो एक बाउंस एक्सपेक्ट कर सकते हो मंडे के लिए। ध्यान में रखना 59,900।
मिड कैप का आ, तीन दिन से एक अच्छा सा गिरावट आ रहा है जो 600 से वहाँ पे स्टार्ट किया था। अब इसका जो इमीडिएट सपोर्ट यहाँ पे जो बन रहा है, फर्स्ट यहाँ पे ये कैंडल का जो था ओपन इक्वल टू हाई 12158, तो कल आपका पहला जो सपोर्ट होगा 12160 रहेगा। 12160 ब्रेक करता है तो फिर आप नीचे जा सकते हो 12,040 के लिए। पर मेरा यहाँ पे एक्सपेक्टेशन है कि अगर हम यहाँ पे गैप डाउन ओपन होते हैं, पहला ही कैंडल 12160 के ऊपर आ जाता है तो फिर आपको वहाँ पे शॉर्ट नहीं करना चाहिए। पर अगर आपके पास इनफ कैपिटल है तो 12,050 का पुट एक सेफ रहेगा शॉर्ट करने के लिए, पर आपका एसएल रहेगा 12,030, तो यानी 20-30 पॉइंट का एसएल रहेगा। पर यहाँ पे एक आराम से पुट की साइड आप शॉर्ट देख सकते हो, क्योंकि तीन दिन से ऑलरेडी यहाँ पे हम गिर चुके हैं, ऊपर से 600 पॉइंट गिर चुके हैं, तो एक बाउंस भी आ सकता है 200 पॉइंट के लिए। तो वापस हम यहाँ पे एक अटेम्प्ट करेंगे 12,325। शॉर्ट कवरिंग के लिए यही लेवल रहेगा 12,325। 325 के ऊपर सस्टेन कर गया तो ये वापस अटेम्प्ट करेगा 400 का, 400 से लेके 460 ये एक अटेम्प्ट करेगा ऊपर की साइड के लिए। ये टोटल रिवर्सल कब होगा, अगर हम यहाँ पे कोई रीजन से ट्वेल्व थ्री ट्वेंटी फाइव के ऊपर हो, ओपन होते तो रिवर्सल होगा, नहीं तो यहाँ पे एक हैमर कैंडल बना सकता है। और फ्लैट अगर ओपन हो गया, फ्लैट ओपन होता है तो 152 के नीचे फिर से शॉर्ट बनेगा, 12,040 तक नीचे जा सकता है। इसका डेटा देखें तो डेटा में यहाँ पे जो सपोर्ट है 12,000 है, उसके पहले 1250 है, जो अभी बात किया कि 12,040 वो एक हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा। और इन द मनी में हमारे पास जो सबसे ज़्यादा शॉर्ट अभी जो है 12,200 है, 12,200 हमारे पास 13 लाख यहाँ पे शॉर्ट ओपन है। बाकी जो है वो थोड़ा नॉर्मल है, पर कॉल साइड देखेंगे तो अभी भी आपको इन द मनी में 12,000 ही देखने को मिल रहा है, और जहाँ पे हाईएस्ट भी चेंज हुआ है, तो यानी भी मन जो लास्ट फ्राइडे जो फॉल आया था इसमें किसी ने अच्छा सा शॉर्ट किया है 12,000 का, तो वो ध्यान में रखना, ये एक सपोर्ट का भी काम कर सकता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, और अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.